अब्दावर मा पैल्वी करे कॉस्मिटिक गायने को लोजी ना वेसे पर बेदियोस ने इंटरनेशनल कॉन्फरेंस ने हुजाए चिमा समगर विज्रात मा थी विध्यातियो द्वारा रिसर्च बेपर रजु को रामा वै अने तिनी पर डॉक्टर रे चरचा करी हती समगर विश्रामा थी ना मांगी डॉक्टर रोय भारत मा योनी मार कॉस्मिटिक साजरी नी तब अंगे बात करी हती समगर विश्रामा थी चरसोती बढ़ारे प्रतिनी दियो यूरो गायने को लोजीस नी वाक्षिक कॉन्फरेंस मा भाग ली दो हतो डॉक्टर रजे राणाई जनावगी होतुके दयदियोन स्रेश्ट सार्वार रहत दरे उपलब्द थाई तेज एमनो उद्देस छे यूरो लोजी अने गायने को लोजी बने ब्रांच नी सब दिविजन तरीक यूरो गायने को लोजी ब्रांच विक्सी रही छे यूरो गायने को लोजी बावत नू समपोण ग्न्यान धरावे छे यूरो गायने को संबंधित समस्य धरावती महिलाओने स्रेश्ट सार्वार माटे एफी दर्बल तरीके किमत उपलब्द थाई तेवो जो तेमनो उद्देस छे एक अंदाज मुझब 30 वरस उमरबाद 32 टकार जिकली यूतियों नी खासी अथवा छीक साथे पेसा बनीकरी जवाने समस्य आओ थती होई छे खास करीने भारत जवा देश मां आ समस्य अंगे नी चर्चा में लाओ मां घर मां क्याले घर मां करती न थी अंदाबाद के खिडनी इंस्टिटूट जैसी कोई जगा दुनिया में है नहीं तो पहली बात विए है कि ये कॉन्फरेंस में अभी हम दुनिया की सबसे बड़ी स्टड़ी कर रहे हैं जिसका नाम है TIGHT जिसे कहते हैं थर्मीवा जो आप पीछे देख रहे हैं मेरे ये एक नई डिवाइस है जो रेडियो फ्रिक्वेंसी का इस्तमाल करती है इससे जो कोई शिरीर में टिशू है उसका हीट और रेडियो फ्रिक्वेंसी के द्वारा उसकी जो प्रक्रिया है ये इस टिशू को टाइटनिंग करती है तो अभी जहां टिशू फटता है उसको टाइटनिंग करने के लिए ये जो सुविधा है ये बिगर सरजरी की है तो ये 10-15 मिनिट में काम हो जाता है और इसका अडवांटेज ये है कि फिर अस्त्रियों को 3-4 हफते चुटी नहीं लेनी पड़ती है जब सरजरी करती है तो 3-4 हफते वो काम नहीं कर पाती है वो भारी समान नहीं उठा पाती है लेकिन ये 15 मिनिट का जो प्रसीजर है ये तो आउट पेशंट में भी हो सकता है डॉक्टर के दवा खाने के रूम्स में भी हो सकता है और इसके बाद स्ट्रेट अवे औरतों को काम पे जाना कोई प्राब्लम नहीं है उनको भारी वजन उठाना कोई प्राब्लम नहीं है तो अगर ऐसी सूविदा सफल होती है तो हम समझते हैं कि ये विमिन की जो पीडा है इनकी ट्रीटमेंट के लिए बड़ा रेविलुशनिरी है अभी कॉंफरेंस में हम समझते हैं कम से कम आठ सो से हजार डॉक्टर तो है और बाकी जो है मीडिया के जरीए वाटसैप के जरीए वीडियो के जरीए देखिए अफगानिस्तान से डॉक्टर आए पाकिस्तान से डॉक्टर आए नेपाल से डॉक्टर आए और स्रिले से डॉक आए इंग्लंड से डॉक्टर आए हैं तो यह सहीं इंटरनेशनल कांफरेंस है बराबर है तो बारत में यह डिवाइस अभी तीन या चार मैने से आई हुई है लेकिन डिवाइस की स्टडी जो है यह दुनिया में पहली बार हो रही है इतनी बड़ी यह सबसे बड़ी स्टड है दुनिया की इसको कहते है टाइट सड़ी और इसका मेंन सेंटर जो है वो यहां है किटनी इंस्टिट अमदाबाद में इसका अभी देखिए हम सोचते हैं कि पहले हमारा जो डिजाइन था स्टडी का यह तकरीबन बारा महने का था लेकिन हम ने हम जब डॉक्टर विनीत मिश्टरा की यूनिट में आए तो इनके पास इतने पेशेंट है कि हम समझते हैं कि एक साल का काम तीन मेहने में हो जाएगा और इसका भी एडवांटेज यह हैं कि अगर यह सफल है तो हम इसको अड़र्टाइज कर सकते हैं हम औरतों को बता सकते हैं कि अभी यह इसका यह जो है यह आपके लिए उपलब्ध है अगर यह सड़ी जल्दी खतम होती है और इसकी सफलता हम लोगों को मीडिया के द्वारा बोल सकते हैं तो फिर हम गवर्मेंट को भी थोड़ा प्रेशराइज कर सकते हैं उनको हम बात कर सेंगते कि यह ट्रीटमेंट सिर्फ अमीर यह जल्दी अच्छा करती है तो सारी जंता को यह उपलब्ध होनी चाहिए तो हम यह भी चाहेंगे कि गवर्मेंट के द्वारा भी थोड़ा हेल्प मिल जाए तो अच्छा होगा ए प्रमाणे आखी हेल्स स्ट्राटेजी मा फेर फार थाए जे अत्यारे रिसर्च बधी थाई रही छे ए बधी वेस्टन वल्ल्ड नी रिसर्च छे और आप झाना दर्दीयों इह वैस्टन वल्ली ना दर्दीयों करता जुदा होई छे एलोको ना कोराक जुदा होई छे, एलोको नी हाइजीन जुदी होई, बंधारन जुदू होई, ले आपड़ा त्यानी रिचर्च थाइली होई, तो ए प्रमाणे आपड़े हेल्प नी स्ट्राटेजी नी अंदर फेरफार करी सकी, अत्यारे जे आपड़े ओप्रेशन करी छ एमाँ पेशन्ट पासे थी, कोई चार्ज लेवा मा आयू न थी, अत्यारे जे खाली दवा ने बदानों 50 पेशन्ट नो आपड़े ओप्रेशन करी ये बदानी दवा, एना बदा जे माटीरियल वप रहे हो, ए बदानों कॉन्फरेंस ने लगभग 4 लाक रुतिया नो खर् योगे सवरी रामा नुच साथे एनस गुजात न्यूस अमदावाद